यारे बच्चियो आज जा सी कला सेवन दी एक्ससाई 5.1 लाइन जान एंगल चिसनों सी अभी विचे रिखामाते कौन केने या दा क्वेश्चन नमर वन टू एट अज दी इस वीडियो विचे समझन दी कोशिश करांगे आओ बच्चियो अपा शुरू कर दियां अपना फर् कम्पलीमेंट फाइन दा कम्पलीमेंट ओफ इच ओधा फॉलिंग एंगल्स बच्चो एथे कम्पलीमेंट दा मतलू हुंदा है पूरक उन्हें कम्पलीमेंट की हुंदा है बच्चो सन्नु पता है जो कम्पलीमेंट हुंदे ने इनना दे एंगल्स दा जोड़ हुंदा है और इसे एंगल टू बन रहे हैं इनना दोन्ना दा जो साम होएगा एक इनना होएगा 90 डिग्री होएगा हुन जे अपने अपने फर्स्ट कोस्चन आंदा है 20 डिग्री वा अपने कंप्लिमेंट एंगल बी डिग्री दा पूरक कौन कड़े के दिखान है तक की लिखांगे अपने हुनी सिख्यासी जो कंप्लिमेंट एंगल होएगा हो 70 डिग्री होएगा उन बच्चेव अग्गे आंदा अपने को लें सेकिंड एथे है 63 डिग्री ता उन एथे की लिखांगे कंप्लिमेंट of 63 डिग्री तक की में करांगे 90 बिच्चों 63 नो माइनस करांगे ता साथे को लेकिंड आएगा 27 डिग्री एसे तरी बच्चेव जो थर्ड सम है एथे इस दे बिच है 57 डिग्री ता इथे हैंसी की लिखांगे 27 डिग्री दा पूरक कौन जांग कंप्लिमेंट कॉम्प्लिमेंट of 57 डिग्री तक की करांगे 90 डिग्री विच्चों 57 डिग्री नो असी माइनस करांगे माइनस करके साथे को लेकिंड आजिगा 33 डिग्री उमीदा बच्चेव तुसी इस दा फर्स्ट पार्ट जो है हो असा निग्र समझ चुक्कियों आओ चल दे हुन यह थे बच्चेव अपने को लेंदे हैं सप्लीमेंट फाइन दा शप्लिमेंट आवफ एचव दा फोलिंग अंगल्स सप्लिमेंट ड़िमेंट बच्चेव अपन अभी विच क्या है यंदे संपूरक जिस्थरा कॉम्प्लीवेंट आउंग्स अ सामकिनन माद है बाने एट supplement of 105 degree तक की करांगे 180 degree विच्चो 105 degree में वसी की करांगे minus करांगे minus करके किन आएगा सड़ेकोले 75 degree ऐसे तरहीं विच्चे जो सड़ेकोले तक की करांगे 180 degree विच्चो 87 degree करांगे माइनस करांगे माइनस करांगे दोको माइनस करना देकिन आजेगा अपनेकोले 93 डिग्री ऐसी तरहीं विच्चे जो थर्ड पार्ट है एस तिर्चे एंगल आंदा है 154 डिग्री तरहीं सिकी लिखांगे सप्लीमेंटर ओफ 154 डिग्री ता 180 डिग्री विच्चो अपन 154 डिग्री की करांगे माइनस करांगे माइनस करके सड़ेकोले किना जेगा 26 डिग्री उमीदा बच्चे तुसी एवाला जो सेकेंड कोश्चन है यह भी तुसी समझ चुके हो आओ चल दिया हुन अपना कोश अबर थर्ड विच की आंदा है अडंटी फाइव बिच्चो अदा फॉलिंग पेर ओफ एंगल्स पेर हुन दा बिच्चे जोडा यह उन्दा है जोडा ओफ एंगल्स आर कपले अंपलीमेंटरी और बिच्च आर सप्लीमेंटरी एननना विच्चो केडे इनना चो पूरक सप्लीमेंटरी ना मतलब संपूरक ने आउच्या करके देख देख देखो जो अपने को ले फर्स्ट पार्ट आंदा है इस दे विच्चा पां 65 डिगरी और 115 डिगरी नो 115 डिगरी नो जोड़ों एड करांगे तब बच्चे देखो एड करांते अपने को ले किन्णा बन ज से होनगे शावाश तुसी असानी ना जा सक देऊं केड़े होनगे अपने को ले सप्लीमेंटरी जिसनों सिपन्या बिच की कहा देन्या संपूरक हूं तो से मिनु सेकेंड भी करवा सक देऊं जैस की करना है 63 डिगरी और 27 डिगरी में आड करांगे देख किना आंदा अपन कोंप्लीमेंटरी एंकल्स केड़े हों देने बच्चेव कोंप्लीमेंटरी जिसनों पिजा बिच की कहा देन्या पूरक एसी तरहीं बच्चेव हूं थर्ड सामांद है एक्थियांसी की करना है 112 डिगरी नू ठाट डिगरी नाल वान हंड़ट वाइलमनू 68 डिगरी नाल ज जिसनों पिजा बिच की कहा देन्या संपूरक एसी तरहीं बच्चेव फोर्थ पार्ट आंदा है इसी विच्च वान हंड़ट थर्टी डिगरी दे विच्च जो फिफ्टी डिगरी नू एड़ कर देया तो साथे को लेके नांदा है 180 डिगरी 180 डिगरी आले आप पहुनी प्रेशी केड़े अंगल्स होंदेने सपली मेंटरी अंगल्स जिसनों पिच की कहा देन्या संपूरक एसी तरहीं बच्चेव अपने कोले है शिक्स पार्ट स्वारी फिफ्ट पार्ट विच अंदा है 45 डिगरी प्लास 45 डिगरी एनन वाइड करांगे किन ना गया 90 डिगरी 90 डिगरी आले केड़े अंगल्स अने अपने कोले कॉम्प्ली मेंटरी अंगल्स जिन्नों अपने कोले शिक्स पार्ट आंदा है 80 डिगरी प्लस 10 डिगरी 80 प्लस 10 किन ना होंदा है 90 डिगरी 90 डिगरी अंगल्स केड़े होंदाने कॉम्प्ली मेंटरी अंगल्स कॉम्प्ली बच्चे यो अच्छी तुन समझ आ चुक है कॉंप्लिमेंट्री और सप्लिमेंटरी युइंगों केड़े हुँ देने पूर्ग जा समपूर्ग केड़े हुँ देने रोब हुँन बच्च यो अब चल देैं यहां फो फोर्थ कॉस्ट्न दी तरफ फोर्थ कोश्चन विच आना है, find the angle which equal to its complement, एक का जहा कुन पता करना है, जो अपने पूरक दे समान होवे, एक को लिखे आ थे, पूरक दे की होवे, समान होवे, कॉम्पलिमेंट दे की होवे, समान होवे, हुन आप एक डियागरम बना के समझ देया, सनु पता भी जो पिमेट्री एंगल्स होंदे ने, ओनना है जो एंगल्स बनेगा, एंगल्स सम बनेगा, किन्ने दा होवे, 90 डिगरीरी दा, जो एनन देए, बिच आपके एंगल जो जडा मर्जी, एक एंगल आ एक समाना देया, ता दूसरे एंगल एड़ा होवे, यह अपने को लिखे, ठो तो दूसरे एंगल किन्ना हएगा फिर जैस्ट टोटल 90 दे विच्चों अप एक्स नुकी करांगे फिर माइनस करांगे जिस्तों सब्सक्राइब सेकेंड एंगल है जड़ा पॉइंड ओट हो जीगा ठीक है जी फून देखो बच्चेयों माल लो अपने कोले जो फर्स्ट एं एंगल और सेकेंड एंगल दोने के एंगल गीने अपर श्बीकल ने जिन एक्स डिगरी उड्रे सेकल ने ऐंट लो तसी तो प्लों द जूसक्ला माइनस बनेंगा पलस अद एक्कल टूकेस्ट दे 90 डिग्री एक्स प्लस एक्स किन्ना हुन दवच्चेव 2x डिग्री इकल टो 90 डिग्री जेहुन अपने एहे x डिग्री फाइंडूर करना हुए 2x नल की है multiply ते दर जाकी की बनेगा divide तकी लिखांगे 90 ओबर 2 ते डवाइड करके अपने को लेके ना जेगा 45 डिग्री 2 1 जा 2 42 जा 90 डिग्री तक किन्ना गया 45 डिग्री इट मीज चाहें अपने फर्स्ट एंगल करने जड़के x देखोल सी ओ भी 45 डिग्री चाहें अपने सेकेंड एंगल करने हो किन्ना सी अपने को ले 90 डिग्री माइनस एक्स डिग्री देखो एवले एंगल सी ताहुं कि में करांगे 90 डिग्री माइनस 45 डिग्री ताहां भी किन्ना आएगा अपने को ले 45 डिग्री ओमीदा बच्चे तुसी फोर्थ पार्ट आजड़ा संदीना समझ चुक्यों फिफ्ट कोस्चन दी तरह एक कोस्चन बहुत जादे इंपोर्टेंट है उथे अपने फोर्थ सम्दे विच कंपलीमेंतर एंगल्स देख्या सी एथे साध्य को लेज शप्लीमेंटरी एंगल्स आंद है इसने विच भी करने दोने एंगल्स कीने अपकास विच इक्क्वल ने जिम्हें के देखो सब्लीमेंटरी स्पोस परो अपने इस तरहुआंदर कोई एंगल है सैंखल जो मालो एक्सोपे ऑन करें टोल नंतें वामने मेंटि नेदें विआ टॉटल लनी चैणिन ऊन्टो άλλे हों Ap णे को ऑग्साश नोकी करणे माइनिस करदें एसाधिक आधे याऊ प्र्स्ट एंगट आण एक एड़ा हो गया second angle वह देखो लेट फर्स्ट एंगल भी लेट फर्स्ट एंगल भी मार लो पहला कुन किनना है x degree then second angle भी किनना है गा 180 degree minus x degree ठीक है जी तो देखो बच्चे ओ उसने कहां सी according to question डोने angles की ने आप स्वीच इक्वल ने है की लिखांगे x degree equal to 180 degree minus x degree देखो minus x अधर जाके कादा बनेगा प्लास जा बनेगा equal to 180 degree x plus x किनना होंदा बच्चे 2x degree equal to 180 degree जी अपने x find out करना होवे तक की करांगे इस तू देनाल डवाइड करांगे देखो टू बन जा टू टू नाइन जा 18 ता सद्धे को ले x the value की निया जागी 90 degree एटी मींज जे आसी first angle करना है ता किस देवर आपबर सी x दे दे देखो first angle किस देवर आपबर सी x दे ता किनना आएगा 90 degree जे अपने second angle करना है second angle करना है तक की लिखांगे 180 degree minus x degree 180 degree देखो x दे वैल्यू की निया है अपने को ले 90 90 degree ता second angle भी किनना आएगा अपने को ले 90 degree देखो दोने एंगल first angle और second angle दोने की आगे अपने को ले equal angle आगे अमीदा बच्चे तो उसी समझ चुक्यों अपने चलने हैं six question दी तरब बहुत ही ज्यादा असान और important question है देखो इते की लिखांगे आए इंदा given figure यह वाली figure है angle 1 and angle 2 are supplementary angles मतलब angle 1 और angle 2 दोने की ने supplementary angles ने supplementary angles मतलब जिन्न दा सामकिन्न होगा 180 degree दे जिन्न दा सामकिन्न होगा 180 degree if one is decreased then what change should take place in angle 2 so that both angles still remain supplementary की क्या है तो देखो जड़ी यह वाली figure है इस दे विच जड़ा angle 1 है यह बड़ा है देखो देखांचे भी बड़ा लग रहा होगा तो नो ता angle 2 की है small है छोटा है ठीक है जी हूँ देखो उसने question की करता if angle 1 is decreased मल लो हूँ अपनी figure में बन गी इद्धर अपने कोले angle 1 है ता तुसी देखो भी हूँने एग angle इद्धर केड़ा भाएगा angle 2 होएगा जे अपने angle 1 नो कटाने या decrease कर देया ता ओटोमेटली एंगल टू की होएगा increase होएगा यही अपना सवार सी फिर भी देखो जे एंगल 1 नो अपकटाने या एंगल 2 की होएगा आटोमेटली बद जेगा फिर भी जो एनना दा साम बनेगा देखो एक स्टेल डाइन बन दी है में जे एनना दा साम बनेगा एवी किने दा बनेगा 180 डिगरी दा बनेगा ता हूं नसी की लिखांगे इफ एंगल वान बनेगे 나온 साम दिगरी तकम इंगल टू टू विल आर्सव इइंक्रीज्ड का बद जेगा ऑश्या कि लिखा तुसी आप दियां कप केंते हैं पंजाबी चे तुसी नोट कर सकते हो हां जी अमीद है तुसी question number 6 से जड़ा सिख गें और समझ गें आओ हुँ आप चल लें question number 7 दी तरफ हां जी थे आंदा बच्चो can two angles be supplementary if both of them are acute की दो में angles जड़ा जोड है वो संपूरक होएगा supplementary होएगा if both of them are acute जे दोने angle की होँँएँएँट होँएँट होँएँएँआप की कहांगे acuteIELकल केंडे होएँएँएँऔर जेरो दिगरी Herselen अग्य वेट्टे आंद आप्टियो सेंगल केड़े हुन्देने अधिक कौन केड़े अधिक कौन जेडे कीदे विच एक्जिस्ट कर देने 9 डेगरी और 180 डेगरी देविच 90 अते 180 विच और ग्यां दर बच्चे राइट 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 नो सी पन्जब बिच कहा देने या सम कौन फेड़े कौन सम कौन एक किन्ने दे हों देने 90 डिगरी दे हों देने आउँ हुन आप स्वालने शुरू कर देयां सबतों पहली कंडिशिन की कही गी है विज दोमें एंगल अक्यूट होन और यूंञ होन अप एक एक एकजांपल लेक्रहें चल देयां मालोक फेला एक कौन मालोक अपनी को लें 80 डिगरी तक इन्ना आएगा अपनी को लें 150 डिगरी मालोक उपनंऊ 180 डिगरी के 180 डिगरी देख लें 180 डिगरी देख लें नहीं है तो इट मीज जो साथा क्यूट एंगल है एथ रिजिस्टर नहीं करेगा उन बच्चेव पर चल देए अब ट्यूस एंगल दी तरफ इसनों भी समझीए फून देखो अपां वान एंगल अप्ट्यूस एंगल हो बड़े हुँन देने जड़े 90 डिगरी तो बड़े हुन देने 90 और 180 डे विच्चे रिजिस्ट का देने महाल लो बन एंगल अपम लेलो 100 डिगरी और आपण दूसर एंगल मालो ओ है अपने को ले 110 डिगरी अपर दोनों आड़ करके देख देया 100 डिगरी पलस 110 डिगरी साथे कोले किना जगा 210 डिगरी यह 180 डिगरी दे इक्कुल है बिल्कुल भी नहीं आवी फिर अप्टियोस अंगल वीचे साथ अंसर की वनेगा 9 की वनेगा 9 कुन अग्या अंदा बच्चे थो 90 डिगरी देखो भी भी नाईनो डिगरी है और सेकंड एंगल भी अपनेगो ले 90 डिगरी है इनोनों पैड करके देख देख दे 90 डिगरी पलस 90 डिगरी इनना आया 110 डिगरी मतलकि 180 डिगरी किस देखerson sisters तो इस एस अधा अंसर कियाएगा जैस दो एंगल जने जड़े किन्ने दे हो सकते ने राइट एंगल हो सकते ने समकोन हो सकते ने उमीद है बच्चे तुस्येस बग समझ चुक्यों हून अजद अपने को ले लास्ट जो सम है that is a question number 8 हाँ जी आज दी वीडियो विच आज दा असी लास्ट कोशन 8 करन जा रहे हैं आओ समझिए कना एन एंगल इस ग्रेटर देन 45 डिगरी इक एंगल 45 डिगरी तो बड़ा है ग्रेटर दा मतल की हून दे है बड़ा की हून दे है बड़ा is its complimentary एंगल ग्रेटर देन 45 डिगरी इस दा मतल की है पूर को कौन इस दा पूर को कौन पंताली तो बड़ा होएगा जा इस दे ब्राबर होएगा इकल तो मतल ब्राबर होएगा लेस देन की पंताली डिगरी तो छोटा होएगा चलो आप एक एक एंग्जाम्पल ना समझें click कोशिश का दिया उस ने पहले एंगल के आं मालो पहले एंगल 45 डिगरी तो ग्रेटर आइए पर मालो केन्स ना है का 50 कि फॉर्टी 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 फॉर इस वीडियो पसंद आई है इस वीडियो नू लाइक करना और वर्द द वर्द शेयर करना शेयर करना शेयर क्यों करने है बच्चेव क्योंकि आपने बख्य original कçar बच्ची आपने बख्यादविक आपने हैं और जिन्ना बतों प्राइस करने झूद अलता बहुत ओन tenemos आंवाद थैंक्स पौर बाचिंग झाल झाल